बिंदिया को चौथा महीना लग चुका था। शादी के बाद बिंदिया बहुत सालों बाद माँ बनने वाली थी। बिंदिया बहुत खुश थी कि उसकी वो इच्छा पूरी हो गई जिसकी वो हमेशा भगवान से प्रार्थना करती थी। बिंदिया ने अपने आने वाले बच्चों के भविष्य के लिए बहुत से सपने संजोए हुए थे। उसका मन था कि वो अपने बच्चे के लिए सब कुछ करे, पर अचानक विनोद की नौकरी छूट गई। वो जिस कपड़े की दुकान पर काम करता था, वो दुकान बंद हो गई। अब दूसरी जगह जब नौकरी लगी तो वो बहुत कम पैसों में लगी।
कैसे गुजारा होगा माँ? आठ हज़ार रुपए महीने की नौकरी लगी है, जिसमें से चार हज़ार घर का किराया चला जाएगा। ऊपर से बिजली पानी के हज़ार रुपए मकान मालिक और मांग रहा है। अभी बहुत खर्च है। कुछ समझ नहीं आ रहा सब कैसे होगा।
बेटा, चिंता मत कर। चिंता करने से तबीयत खराब होती है। जो होगा सब अच्छा होगा। अगर तू परेशान रहेगा तो बहू तेरे को देखकर और परेशान हो जाएगी। उसका इस हालत में परेशान होना ठीक नहीं।
हाँ माँ, तुम ठीक कह रही हो। अब मैं बिंदिया के सामने ये सब बातें नहीं करूँगा। मैं बिंदिया के लिए कुछ खाने का ले आता हूँ। कल वो मुझे रसमलाई बोल रही थी, उसका मीठा खाने का बहुत मन था। अ, मैं आता हूँ थोड़ी देर में।
विनोद बाज़ार चला जाता है, पर उसे नहीं पता था कि बिंदिया उसकी और अपनी सास की बातें सुन चुकी है। विनोद उसके लिए बाज़ार से रसमलाई लेकर आता है। बिंदिया उसके चेहरे की परेशानी को देख रही थी, पर वो कुछ बोली नहीं। पहले वो कुछ न कुछ खाने के लिए मंगा लेती थी, पर अब उसने देखा कि विनोद परेशान है तो उसने अपने लिए कुछ पसंद का मंगवाना ही छोड़ दिया। ये बात विनोद समझ गया।
बिंदिया, क्या बात है? पहले तो तुम मुझे कुछ ना कुछ अपनी पसंद का लाने के लिए बोल देती थी। अब तो पिछले एक हफ़्ते से तुमने मुझे कुछ भी लाने के लिए नहीं बोला। कुछ मन है तो ले आऊँ?
नहीं नहीं, मेरा कुछ मन ही नहीं है, बस खाना खाऊँगी।
अच्छा तो खाने के साथ कुछ ले आता हूँ।
अरे, सुबह मुझे बोल रही थी कि कच्चे आम के पकौड़े खाने का मन है। एक काम कर, थोड़े से कच्चे आम ले आ, उनके पकौड़े बनाकर खा लेगी। नहीं नहीं माँ जी, क्यों खर्च करना?
अरे कच्चे आम लाने में क्या ही खर्चा, मैं अभी लेकर आता हूँ।
विनोद पकौड़े बनाने के लिए कच्चे आम, बेसन और तेल ले आया और बिंदिया ने आम के पकौड़े तैयार किए। कच्चे आम के पकौड़े बहुत ही स्वादिष्ट बने थे। अभी बिंदिया पकौड़े बना ही रही थी कि तभी विनोद का एक दोस्त बिरजू, जो बाज़ार में जूस का ठेला लगाता था, वो आ जाता है। बिंदिया उसके आगे भी आम के पकौड़े रखती है।
अरे वाह, भाभी, पकौड़े तो आपने बहुत ही लाजवाब बनाए मैंने तो आज तक ऐसे आम के पकौड़े कभी नहीं खाया। अगर बाज़ार में इतने पकौड़े खाने जाओ ना तो कम से कम सौ रुपए की प्लेट मिलेगी। क्या बिरजू, तू भी ना।
भैया। <laughs> मैं और पकौड़े लाती हूँ।
अरे मैं सही बोल रहा हूँ विनोद, ऐसे ही तो बिज़नेस बनते हैं। पता है, आजकल छोले कुलचे, वड़ा पाव, पानी पूरी वाले बहुत फ़ेमस हो रहे हैं भैया। अगर भाभी अपना आम के पकौड़े का ठेला लगा लेना बाज़ार में, सच कह रहा हूँ, रोज़ाना की अच्छी खासी कमाई हो जाएगी हाँ।
आप सच कह रहे हो बिरजू भैया, अगर ऐसा हो जाए तो फिर तो मज़ा ही आ जाएगा। सुनो, इस नौकरी से तो तुम्हें इतनी कमाई भी नहीं होती है। पूरा महीना तुम मेहनत करते हो। एक बार कोशिश करके देखते हैं ना, क्या पता हमारे आम के पकौड़े का ठेला अच्छा चल जाए।
कस्टमर की तू चिंता मत कर, मेरे ग्राहक जूस के बंधे हुए हैं, आराम से तेरे ठेले पर पकौड़े खाएँगे। अ, अच्छा वैसे कितना खर्चा आ जाएगा? अ, थोड़ा तो पैसा तुझे लगाना पड़ेगा भाई, क्योंकि कोई भी व्यापार पैसा लगाए बिना नहीं शुरू होता।
विनोद, बहू के हाथ के पकौड़े मुझे पता है बहुत बिकेंगे। तू और बहू एक बार ठेला शुरू करके तो देखो। विनोद सबकी बात मान लेता है और कुछ रुपए उधार पर ले लेता है। बिंदिया विनोद का पूरा साथ देती है और खूब बढ़िया आम के पकौड़े बनाती है। नई तरह के आम के पकौड़े खाने के लिए धीरे धीरे ग्राहक आने लगे। बिंदिया गरम गरम मसालेदार पकौड़े बनाती और विनोद उन्हें बेचने का काम करता। धीरे धीरे बाज़ार में बिंदिया के हाथों के बने आम के पकौड़े बहुत फ़ेमस हो गए। विनोद को नौकरी से ज़्यादा इस काम में मुनाफा होने लगा।
मैंने कहा था ना, भाभी के हाथों के पकौड़े सबको बहुत पसंद आएँगे हाँ। एक महीने में ही रिज़ल्ट तेरे सामने है भैया। ये तो तू ठीक कह रहा है बिरजू, अगर तू उस दिन सलाह ना देता तो आज मैं वही आठ हज़ार की नौकरी कर रहा होता। अब कम से कम हमारे पास अच्छे पैसे जुड़ जाएँगे।
बिरजू भैया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने हमें इस काम के लिए प्रेरित किया। ये तो बहुत चिंता में रहते थे। अब सब कुछ ठीक हो गया। अभी बिरजू, विनोद और बिंदिया बात कर ही रहे थे कि तभी वहाँ एक बदमाश आ जाता है और सबके ठेले पर जाकर मुफ़्त में खाने लगता है। लोग उसे मुफ़्त में खिला रहे थे और वो खाकर बिना पैसे दिए जा रहा था। उस बदमाश ने बिंदिया और विनोद का ठेला देखा तो वहाँ भी आ गया।
एक प्लेट पकौड़े दो, देखो तो सही तुम पकौड़े कैसे बना रहे हो। लगता है नया ठेला लगाया है। बिरजू मेरे बारे में बताया या नहीं? ये रतन भाई है, बहुत सालों से यहाँ रह रहे हैं।
बिरजू रतन के बारे में बताता जा रहा था और रतन पकौड़ों पर पकौड़े खाए जा रहा था। जब रतन ने सारे पकौड़े खा लिए तो वो ऐसे ही बिना पैसे दिए जाने लगा।
आपने पैसे नहीं दिए रतन भाई? मैं किसी को पैसे नहीं देता, पूछ लो सारे दुकानदारों से, मैं मुफ़्त में खाता हूँ।
पर ये तो गलत बात है, पकौड़े बनाने में हमारे पैसे लगे हैं, आपका पैसा देना तो बनता है।
ओह, समझा ले अपनी बीवी को, मेरे आगे ना बोले, नहीं तो यही ढेर कर दूँगा, बच्चे समेत ऊपर पहुँच जाएगी।
बदमाश रतन ने जैसे ही ये शब्द बोले, विनोद को गुस्सा आ गया। उसने ठेले के पास पड़ा डंडा उठाया और दे धड़ाधड़ रतन की पिटाई करनी शुरू कर दी। रतन के कुछ साथी जो दूसरे ठेले पर कुछ खा रहे थे, वो उसे बचाने के लिए आए, पर विनोद ने उन्हें भी खूब पीटा। कुछ देर बाद वो सब ढेर हो गए और पुलिस उन्हें पकड़ कर ले गई।
क्या बात है विनोद? तू तो बड़ा बहादुर है यार। तेरी बहादुरी देखकर तो आज हम सब में भी हिम्मत आ गई। आज तेरी वजह से ही हमें रतन जैसे बदमाश से छुटकारा मिला है। मैंने जो किया सही किया। हम क्यों किसी के अत्याचार सहें और डर कर रहे? नहीं, हम कायर नहीं है। और उसने मेरी बिंदिया को गलत बोला, जो मैं कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता था।
बिंदिया के चेहरे पर खुशी थी कि उसे विनोद जैसा पति मिला। बाज़ार में सब लोग विनोद और बिंदिया की बहुत तारीफ़ करते हैं और एक बार फिर से बिंदिया ठेले पर आम के पकौड़े बनाना शुरू कर देती है। पर अब उनके और आसपास के दुकानदारों के किसी के मन में अब कोई डर नहीं था, क्योंकि बदमाश रतन को सजा हो गई थी। कुछ महीनों बाद बिंदिया की डिलीवरी होती है और वो एक प्यारे से बेटे को जन्म देती है। पर आज उसके और विनोद के पास इतने पैसे थे कि वो अपने बच्चे की परवरिश बहुत अच्छे से कर सकते थे। लेकिन महेश, हम ऐसे हाथ पर हाथ धरकर तो नहीं बैठ सकते ना। हमें कुछ ना कुछ तो करना ही होगा।
लेकिन हम करें भी तो क्या?
मैं ब्रेड पकौड़े बहुत अच्छे बना लेती हूँ तो क्यों ना मैं ब्रेड पकौड़े बनाकर बेचूं?
आइडिया तो अच्छा है, लेकिन मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती तो मैं तो तुम्हारी ज़्यादा मदद नहीं कर पाऊँगा।
कोई बात नहीं जी, आप बस ग्राहकों से हिसाब किताब लेते रहना, बाकी सब मैं कर लूँगी। ममता के पति को हार्ट की प्रॉब्लम थी, जिसके इलाज के लिए ममता को काफ़ी पैसे चाहिए थे। अपनी घर गृहस्थी चलाने और पति के इलाज के लिए पैसे इकट्ठे करने के लिए वो एक पुराना ठेला और जरूरत का सामान खरीदती है और ब्रेड पकौड़े बनाना शुरू कर देती है। आइए आइए ताजा ताजा ब्रेड पकौड़े खाइए, खुद भी खाइए और अपने घर भी ले जाइए। साथ में शानदार धनिया पुदीने की हरी चटनी भी खाइए।
बहन जी, मेरे लिए एक ब्रेड पकौड़ा बनाना तो।
हाँ हाँ भाई साहब, ये लीजिए। कुछ ही दिनों में ममता के पास ग्राहक आने शुरू हो गए। अब उसके सामान का खर्चा निकल जाता था, साथ ही कुछ पैसे भी बच जाते थे जिससे उसका घर खर्च चल जाता था।